जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका Sbg Channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो बात करें कॉलेज नामांकन फॉर्म के बारे में। तो जो भी स्टूडेंट है, नामांकन फॉर्म आपको नहीं पता है क्या होता है और कैसे भरना होता है, किसे भरना होता है, पूरी जानकारी को मैं बताऊंगा वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना है तभी आपको अच्छे समझ में आ पाएगा। तो दोस्तों एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दोस्तों जो नामांकन फॉर्म होते हैं वो किसे भरना होता है मैं आपको बता दूं। जिन स्टूडेंट ने कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में न्यू एडमिशन लिया होता है, जैसे कि दोस्तों अभी 2022-23 सेशन चल रहा है और 2022-23 सेशन में जिन स्टूडेंट ने भी न्यू एडमिशन लिया है उन स्टूडेंट को क्या करना होता है, आपको नामांकन फॉर्म भरना होता है। जो स्टूडेंट रेगुलर में एडमिशन लेते हैं केवल उन्हीं के नामांकन फॉर्म भरे जाते हैं। अब दोस्तों आपने 2022-23 सेशन में न्यू एडमिशन लिया होगा, चाहे आपने किसी भी कॉलेज में एडमिशन लिया हो, चाहे आपने किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया हो, जब हम कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, रेगुलर में एडमिशन लेते हैं, तो उसके लिए नामांकन फॉर्म भरना होता है। अब ये नामांकन फॉर्म सभी कोर्सेज के भरे जाते हैं, चाहे आपने बीए में लिया हो, Bcom, Bsc, MA, Mcom, MSc यानी कि UG का कोर्स हो या PG का, या दोस्तों आपका एनसीटीई का कोर्स हो जैसे कि BEd, MEd, BA BEd, BSc BEd. दोस्तों आप ईयर स्टूडेंट हो, ईयरली स्टूडेंट हो, चाहे आप सेमेस्टर स्टूडेंट हो, जिनके कोर्स सेमेस्टर वाइज होते हैं, चाहे आपके ईयर वाइज होते हैं, सभी के नामांकन फॉर्म भरे जाते हैं। अब दोस्तों नामांकन फॉर्म भरे जाते हैं वो कैसे भरे जाते हैं मैं आपको बता देना चाहता हूं। जिन्होंने यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है, जी हाँ दोस्तों, जिन्होंने यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है उनके तो ऑनलाइन भरे जाते हैं, ऑनलाइन भरे जाते हैं। आपकी यूनिवर्सिटी की जो भी वेबसाइट है उस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर के आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, आपका नामांकन फॉर्म भर जाता है। लेकिन जिन स्टूडेंट ने यूनिवर्सिटी से संबंधित जो कॉलेजेस होते हैं, अगर आपने उन कॉलेजेस में एडमिशन लिया है तो गवर्नमेंट ने इस बार रूल निकाला है कि आपको कॉलेज में जा कर के ही नामांकन फॉर्म भरवाना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको कॉलेज में जा कर के ही नामांकन फॉर्म भरवाना है ऑफलाइन मोड में। लेकिन दोस्तों एक दो यूनिवर्सिटी हैं जो कि ऑनलाइन भरवा देती हैं, लेकिन आपको जो नामांकन फॉर्म है वो कॉलेज में जाकर के ही भरना है जिन स्टूडेंट ने कॉलेज में एडमिशन लिया है। ठीक है, जिन स्टूडेंट ने कॉलेज में एडमिशन लिया है उनके कॉलेज में भरे जाएंगे, जिन्होंने यूनिवर्सिटी में लिया है उन्होंने उनके यूनिवर्सिटी में भरे जाएंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जिन स्टूडेंट ने लिया है बी एड एम एड, केवल B Ed M Ed, B A B Ed, B S C B Ed जैसे स्टूडेंट की मैं आपको बता दूं, क्योंकि इनके एडमिशन यूनिवर्सिटी में नहीं होते हैं, इनके डायरेक्ट कॉलेजेस में एडमिशन होते हैं, तो इनको ऑनलाइन ही भरना होगा। ठीक है, इनको ऑनलाइन ही नामांकन फॉर्म आपको भरना है। अब नामांकन फॉर्म कैसे भरना है, जिन स्टूडेंट ने नामांकन फॉर्म भरना नहीं आता है उनको, तो सभी यूनिवर्सिटी के मैंने वीडियो बना दिए हैं जिनके स्टार्ट हो चुके हैं, लिंक आपको सभी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। नामांकन फॉर्म कैसे भरना है पूरी जानकारी को मैंने यहाँ पर आपको बता दिया है। जैसे ही स्टार्ट होते जाते हैं मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताता जाता हूँ। चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं वीडियो को, देखते हैं यहाँ पर नामांकन फॉर्म भरने की किसकी कितनी लास्ट डेट रखी गई है। तो यहाँ पर हम Jiwaji University के बारे में बात कर लेते हैं, फिर बाकी की जो भी यूनिवर्सिटी है उनके बारे में भी हम यहाँ पर बात कर लेंगे विस्तार से। तो जो भी स्टूडेंट है यूनिवर्सिटी में, जिन्होंने यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है, एसओएस में जिन्होंने एडमिशन लिया है, उनके नामांकन फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं। एसओएस का मतलब होता है कि जिन्होंने डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है। तो जिन स्टूडेंट ने डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है उनके नामांकन फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं।
यहाँ पर, और इसकी लास्ट डेट सत्रह तारीख रखी गई, तो सत्रह तारीख तक आप अपना नामांकन फॉर्म भर सकते हैं। फीस के बारे में भी यहाँ पर बताया, सौ रुपये फीस रखेगी प्लस चालीस रुपये का यहाँ पर पोर्टल चार्ज रहने वाला है। इसके अलावा जो भी स्टूडेंट है जो कि एन में एडमिशन लिया हो, चाहे आपने डी में लिया हो, यानी कि बी ई जैसे इंजीनियरिंग कोर्सेज होते हैं उनमें एडमिशन लिया हो, तो आपके भी यहाँ पर नामांकन फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ पर फीस के बारे में बताया गया सत्रह तारीख यहाँ पर लास्ट डेट रखी गई है, लेकिन अगर आप सत्रह तारीख तक नहीं भर पाते हैं तो फिर दो सौ रुपये लेट फीस के साथ में उन्नीस तारीख तक आप अपना नामांकन फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर जो नामांकन फॉर्म भरे जाएंगे वो ऑनलाइन ही भरे जाएंगे, लेकिन जिन स्टूडेंट के कॉल जिन स्टूडेंट ने कॉलेज में एडमिशन लिया है, जी हाँ दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने कॉलेज में एडमिशन लिया है उनके नामांकन फॉर्म ऑफलाइन मोड में भरे जाते हैं। चलिए मैं नोटिस के माध्यम से आपको बता भी देता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं, Jiwaji यूनिवर्सिटी के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया और इस नोटिफिकेशन में क्लियर मेंशन किया गया है कि जिन स्टूडेंट ने लिया है एडमिशन अपने कॉलेज में, स्नातक के स्टूडेंट हो चाहे आप स्नातकोत्तर के स्टूडेंट हो, सभी के नामांकन फॉर्म जमा करने के संबंध में नोटिफिकेशन आया है। और यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है कि जिन स्टूडेंट 2022-23 सेशन में एडमिशन लिया है उनके नामांकन फॉर्म जल्दी से जल्दी 15 दिसंबर तक, लेकिन अभी 15 दिसंबर रखी गई है, लेकिन अभी इसकी लास्ट डेट लगभग यहाँ पर 30 दिसंबर और आगे लगभग 15 जनवरी तक की जाएगी। ये नामांकन फॉर्म चलते रहते हैं, नामांकन फॉर्म की डेट होती है ना वो बार बार बढ़ती रहती है, ठीक है। तो जिन स्टूडेंट ने लिया है एडमिशन अपने कॉलेज में, यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है कि जो कॉलेज के स्टूडेंट है, महाविद्यालय के स्टूडेंट है, महाविद्यालय में जिन्होंने भी लिया है एडमिशन, उस महाविद्यालय को आदेश दिया गया है कि आप अपने स्टूडेंट के जल्दी से जल्दी नामांकन फॉर्म भरवाकर नामांकन शाखा में जमा करें। इसका मतलब है कि जो भी कॉलेज हैं अपने स्टूडेंट के नामांकन फॉर्म भरें, ऑफलाइन मोड में नामांकन फॉर्म भरना है और जो भी नामांकन फॉर्म भरे जाएंगे उन सभी नामांकन फॉर्म को अपनी जो नामांकन शाखा है, जो यूनिवर्सिटी में जो नामांकन शाखा बनी रहती है, डिपार्टमेंट बना रहता है, उस डिपार्टमेंट में जा कर के जल्दी से जमा कर दीजिए। तो यहाँ पर ऑफलाइन मोड में नामांकन फॉर्म भरे जाते हैं Jiwaji यूनिवर्सिटी के। यहाँ पर मैं आपको वीडियो के माध्यम से भी बता चुका हूँ, पहले भी मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता चुका था। इसके अलावा बाकी की जो भी यूनिवर्सिटी है दोस्तों, जैसे कि MCB यूनिवर्सिटी हो गया हमारा, ठीक है, इसके भी नामांकन फॉर्म भरे जा रहे हैं। यहाँ पर 30 नवंबर तक इसकी लास्ट डेट रखी गई थी, शायद इसके नामांकन फॉर्म भरना क्लोज हो चुके हैं। अभी PG स्टूडेंट के लिए बता रहा हूँ मैं, UG के तो अभी बाद में आएंगे। और अवधेश प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी के भी यहाँ पर चल रहे हैं, लगभग 10 दिसंबर यहाँ पर लास्ट डेट रखी गई थी इनकी अवधेश प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी की। इसके बाद में Jiwaji यूनिवर्सिटी का मैंने बता दिया है, रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी के भी नामांकन फॉर्म चल रहे हैं, Barkatullah यूनिवर्सिटी के यहाँ पर समाप्त हो चुके हैं। लेकिन जिन्होंने यूटीडी में एडमिशन लिया है, यानी कि यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है, उनकी 15 दिसंबर लास्ट डेट रखी गई है, यानी कि उनके भर सकते हैं। विक्रम यूनिवर्सिटी की भी यहाँ पर अभी चल रहे हैं, जो जिन्होंने यूटीडी यानी कि यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया उनके भी अभी यहाँ पर नामांकन फॉर्म भरना जो कि अभी चल रहे हैं, यानी कि कुछ यूनिवर्सिटी के चल रहे हैं और कुछ के अभी यहाँ पर लास्ट डेट निकल चुकी है। जिन्होंने एनसीटीई कोर्स में एडमिशन लिया है, जैसे कि बीएड हो गया, बीए बीएड, बीएससी बीएड, उनके भी नामांकन फॉर्म अभी भर रहे हैं। तो आपको कैसे पता चलेगा नामांकन फॉर्म भर रहे हैं या नहीं भर रहे हैं? तो आप एक काम करिए, या तो आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं, सिंपल तरीका है, आप अपने कॉलेज में जाकर के पता लगा लीजिए कि आपके नामांकन फॉर्म भर रहे हैं या नहीं भर रहे हैं। जिन स्टूडेंट ने कॉलेज में लिया है उनके तो नामांकन फॉर्म ऑफलाइन मोड में ही भरेंगे, लेकिन यूनिवर्सिटी में जो भी स्टूडेंट ने एडमिशन लिया है उनके जो कि यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट होती है उस वेबसाइट पर जाकर भरना है। अब नामांकन फॉर्म कैसे भरना है, मैंने वीडियो बना दिए हैं, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो उम्मीद करना पूरी जानकारी अच्छे समझ में आ गई होगी। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।